तो चलिए कुछ नया बनाते हैं, कुछ अलग अब जो ये देख रहे हैं, ये नाइट क्वीन है हिंदी में इसको हरी शंगार और बंगाली में शिफाली फूल भी बोलते हैं ये फूल दिखने में जितने सुन्दर है, उसी प्रकार इसके पत्ते शरी के लिए उतना ही जादा बेनिफिट है सबसे पहले हम इसके पत्तो को तोड़ लेंगे, उसके बाद एक कटोरी मसूर की डाल और आदा कप गच्चे चावल ले लेंगे और पानी ढालकर पास से 6 घंटे तक इसे भिगोगे रखेंगे गिने के बाद हम इसे जार में ढाल लेंगे, पत्तो को भी इसके अंदर ढालके पेश्ट बना लेंगे पिट्ची के साथ, और उसके बाद हम इसमें नमक मिलाएंगे, स्वाद अनुसार अब इसे हम गर्मा गर्म तेल में पकोड़े की तरह फ्राइ करेंगे तरह तले में थोड़ा टाइम लगए इसलिए थोड़ा इंतिजार कीजिए इसे लो फ्लेम में अच्छी तरह से पकाना है जब तक ये पक रहा है आप मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए अब हम इसे एक एक करके बलट देंगे और फिर से थोड़ी देर तक कमाज में पकाएंगे याद रखिए इसे तब तक पकाना है जब तक कि इसका कलर गोल्डन ना हो जाए और एक बार फ्राइ होने के बाद ये बहुती ज़्यादा क्रिस्पी बने है इसे ट्राइज जरूर कीजिए ये खाने में जितना टेस्ट ही है उससे ज़्यादा सिहत के लिए उतना ज़्यादा बेनिफिशल है